दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर आपको मैं सुनाने वाला हूं, साथियों, वहाँ पे तीन कुवैती को वहाँ पे गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार करने का रीज़न दोस्तों ये था कि वो तीनों कुवैतियों के द्वारा एक लेबनान के रहने वाले एक्सपर्ट के साथ वहाँ पे मारपीट करने का आरोप लगाया गया है और बहुत ही ज़्यादा दोस्तों इंजर्ड हुआ, यानी दोस्तों मारपीट के साथ साथ उसके नाको नाक में चोट लगा, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा ब्लीडिंग हुई। ब्लीडिंग के दौरान साथियों फिलहाल उससे कंप्लेन किया गया। कंप्लेन के दौरान वहाँ पे पुलिस पहुंची। सलमिया एरिया की ये घटना है और वहाँ पे कैफ़े हाउस में उसके उन सभी के बीच में लड़ाई झगड़ा या जो भी कुछ हुआ होगा उनके बीच में हुई। फिलहाल तीनों शख्स को वहाँ पे रिपोर्ट दर्ज कर लिया गया है, उन सभी पे कानूनी कार्रवाई की जा की जाएगी। क्योंकि दोस्तों कैबिनेट की तरफ से कुछ दिन पहले ही अनाउंसमेंट किया गया था, वहाँ पे सभी लोग वहाँ पे एक नज़र से देखे जाएंगे, चाहे वो कुवैती नागरिक हो या फिर वो एक्सपर्ट हो। यदि किसी के साथ कोई भी गलत करते हुए पाया जाता है तो उनको तुरंत ही कानूनी कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल दोस्तों लेबनानी शख्स अभी ठीक है, हॉस्पिटल में उसको भर्ती कराया गया, चोट वगैरह काफ़ी ज़्यादा आया है और ये घटना जो घटी है सलमिया एरिया में। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो जो director general of Kuwait municipality के जो हेड हैं, जिनका नाम है अब अहमद अल मनूफी साहब, उनकी तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है। दोस्तों आपको पता है कि रमज़ान आने वाला है। रमज़ान के दिन में जितने भी होटल्स वगैरह या फिर जितने भी कैफ़े वगैरह उनकी क्लीनिंग की जो टाइम होती है रमज़ान में, उसका टाइम को चेंज किया गया है। क्लीनिंग की टाइमिंग दोस्तों जो होगी वो सुबह तीन बजे से लेकर दस बजे सुबह के बीच में ही होगी। वहाँ से गार्बेज वगैरह ये जो भी चीज़ होगी, वेस्ट मटेरियल वगैरह उठाया जाएगा, या फिर दस बजे रात से ग्यारह बजे के बीच में। तो जितनी भी वहाँ जितने भी वहाँ पे मतलब कूड़ा करकट वगैरह उसी के टाइम उठाया जाएगा। इफ्तारी के इफ्तारी के वक्त किसी भी तरह का कोई भी क्लीनिंग की काम नहीं किया जाएगा, चाहे वो कोई भी हो। इफ्तार के वक्त किसी से कोई भी काम कराने की वहाँ पे इजाज़त गवर्नमेंट की तरफ से नहीं दी गई है और म्यूनसिपैलिटी की तरफ से भी नहीं दी गई है। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो बहुत ही बड़ी खबर है साथियों। वैसे तो ये एम्बेसी ऑफ फिलीपींस से आ रही है, पर आपके लिए जानना ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि दोस्तों फिलीपींस एम्बेसी की तरफ से बताया गया है कि लगभग 420 ऑफिसों में से लगभग 174 ऑफिसों को पकड़ा गया है फॉर्जरी ऑफिस के रूप में। यानी दोस्तों वो सब के पास किसी तरह का कोई लाइसेंस नहीं था, उसके बावजूद भी वो लोग ऑफिस खोल के बैठे हुए थे, जिसमें से फिलीपींस के वर्करों को कुवैत में इलीगल तरीके से लाया जा लाया जाता था। फिलहाल जितने वो एक सौ चौहत्तर एम्बेसी जितने भी एक सौ चौहत्तर जो ऑफिस खोल के लोग बैठे हुए थे उसे फिलहाल सब सभी को पकड़ा गया है, सभी को ऑफिशियली बंद किया गया है। ये दोस्तों फिलीपींस के एम्बेसी की तरफ से कल के दिन अनाउंसमेंट किया गया और ये भी बताया गया है कि जो भी फिलीपींस के वर्कर यदि अभी आप कुवैत आते हैं तो बिल्कुल सावधानी से आइए, क्योंकि अभी के टाइम पर फ्रॉड का काम काफ़ी ज़्यादा किया जा रहा है। आपसे पैसे लेकर आपको कुवैत में लाकर वहाँ पे इलीगल तरीके से काम करवाया जाता है। तो ये सब बातों का ध्यान आपको सभी को ध्यान देने के लिए एम्बेसी की तरफ से कहा गया। अगली खबर के साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों, बहुत ही बड़ी घटना घटी है साथियों।
जो कि टर्मिनल टू बिल्डिंग में ये घटना घटी है। एयरपोर्ट का जो टर्मिनल टू है वहाँ पे वहाँ पे किसी वजह से दोस्तों वहाँ पे गेट के पास ही आग लग गया था, जिसके बाद आग काफ़ी ज़्यादा बेकाबू हो गई। यदि आप यदि आज से कल के बीच में दोस्तों यदि एयरपोर्ट गए होंगे तो आपने देखा भी होगा, जो टर्मिनल टू का दोस्तों जो बिल्डिंग है वहाँ पे आग लग गई थी। फिलहाल किसी के इंजर्ड होने की कोई खबर नहीं है, पर आग को कंट्रोल करने के लिए लगभग छः फाइटर सॉरी फायर फाइटर को बुलाना पड़ा, यानी दोस्तों छः दमकल गाड़ियों को बुलाना पड़ा। उसके बाद इस आग पे काबू पाया जा सका। फिलहाल सभी ठीक है, कोई भी घायल वगैरह नहीं हुआ है, बस थोड़ा बहुत जो नुकसान हुआ है वो एयरपोर्ट को ही हुआ है। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक ले अपना ख्याल रखें। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।